टाइगर श्रॉफ और Vidyut Jammwal दोनों के बीच में से किसको चुनना है, लोग अक्सर कंफ्यूज हो जाते हैं। मैं आपका काम आसान कर देती हूँ। एक को शौक है पचास जगह हाथ मारने का, जो चल गया वो बढ़िया, जो पिट गया उससे अपना क्या लेना देना, रात गई बात गई। लेकिन जो दूसरा है वो सिर्फ वो करना चाहता है जो उसको वाकई में आता है और इसी को इतना बेस्ट बना देना है कि एक दिन पब्लिक थिएटर भाग के आने को मजबूर हो जाए। और इनको ऐसा करने से रोक कौन सकता है, क्योंकि इस बार फिल्म में पैसा भी खुद का है और हीरो भी ये खुद बन गए हैं। crakk की बात हो रही है सर, जिसका नाम सुन के दिमाग में अजीबोगरीब चीजें आती हैं और यकीन मानिए फिल्म उससे भी एक लेवल ऊपर का पागलपन है। अक्सर आपने सोशल मीडिया पे ये डेयरिंग टाइप के वीडियोस देखे होंगे जिसमें लोग खतरनाक स्टंट्स करके बहुत गालियां खाते हैं, लेकिन अगर मैं आपसे बोलूं एक्चुअली में ये वीडियो किसी बायोडेटा जैसा है जिसको देखकर नौकरी मिलेगी और सैलरी पूरे अस्सी करोड़। अब मन कर रहा है ना आपका भी ट्रेन से लटकने का, बस crakk उस ट्रेन पे पूरे ढाई घंटे लटकने जैसा एडवेंचर एक्सपीरियंस है। हॉलीवुड में बनाते हैं ऐसे डिफरेंट पागल टाइप के कॉन्सेप्ट पे बहुत सारी एक्शन मूवीज, लेकिन हमारा इंडिया उनसे एक कदम आगे क्यों है पता है? इमोशंस, फीलिंग्स, क्योंकि अपना हीरो इस खेल के मैदान में अस्सी करोड़ जीतने नहीं आया, वो बदला लेने आया है अपने भाई का जिसको इस खेल ने मौत का इनाम दिया था। अब दिक्कत यह है कि जंगल में हीरो ने एंट्री मार तो ली है, लेकिन जंगल का राजा शेर होता है भाई, और इस मैदान का शेर बचपन से ही पागल टाइप का है। बाकी गेम्स की तरह चैंपियन बनने के बाद यहाँ खेल खत्म नहीं होता, एक आखिरी राउंड पिंजरे में शेर के साथ लड़ना है, बच गए तो ले जाओ पूरा पैसा। देखो भाई, पचास करोड़ के बजट में बनने वाली एक इंडियन फिल्म से हजारों करोड़ में बनने वाले स्क्विड गेम जैसे एक्सपीरियंस की उम्मीद लेकर थिएटर मत जाना। अगर ये वाली शर्त मंजूर है तो सर Vidyut Jammwal की फिल्म आपको एकदम पैसा वसूल एडवेंचर राइड पे लेकर जाने वाली है। अनडाउटेडली फिल्म का एक्स फैक्टर इसके एक्शन सीन्स हैं, रेस वगैरह ऐसे डिजाइन की गई हैं जिनको देखते टाइम एक सेकंड के लिए हॉलीवुड को मिस नहीं करोगे आप। पूरा कमाल है गर्दन तोड़ने वाले कैमरा वर्क का, ऐसे सीन शूट किए गए हैं जिसमें आंख और दिमाग दोनों चक्कर खा सकते हैं। एक फिल्म आई थी संजू बाबा की लक नाम से, अगर वो आपको याद है और फिल्म पसंद है तो crakk उन पुरानी यादों को ताज़ा करने वाली है, सेम टू सेम फीलिंग्स। और हाँ, कहानी वगैरह की ज्यादा उम्मीद मत रखना, ये वैसी फिल्म है जो प्रेजेंटेशन पे दौड़ती है, आंखों से देखो, मजे लो, बस दिमाग ज्यादा मत लगाना, ओके। वैसे भी भाई जिस फिल्म में arjun rampal वर्सेस Vidyut Jammwal का फेस ऑफ देखने को मिल रहा होगा, उसके क्लाइमैक्स में कोई बीके एली होगा जो इस चांस को मिस कर दे। ये दोनों बहुत अंडररेटेड एक्टर्स हैं, ज़्यादा डिफरेंट मूवीज नहीं करते, लेकिन जो काम आता है उसमें खुद को बेस्ट बनाने की जिद पे अड़े हैं। देखो Vidyut Jammwal की मेरी सबसे फेवरेट फिल्म्स हैं फोर्स और कमांडो, उसके बाद खुदा हाफिज टू और अब तीसरे नंबर पे crakk आ गई है। झूठ नहीं बोलूंगी, फिल्म में उनकी एक्टिंग वगैरह कैसी है इस सब पे ज्यादा ध्यान ही नहीं गया मेरा, क्योंकि एक्शन सीन से नजर ही नहीं हट पाई। अर्जुन का रोल थोड़ा छोटा सा है, लेकिन स्क्रीन प्रेजेंस ऐसा कि पूरी फिल्म का कंट्रोल इनके हाथों में। एंडिंग में सिर्फ एक डायलॉग बोलकर पूरी कहानी बदल दी। बस एक काम करना है आपको, जैसे मैंने इस वीडियो में nora fatehi को टोटल इग्नोर मारा, वैसे ही फिल्म देखते टाइम आप सोच लेना वो इसका पार्ट नहीं थी। मेरी तरफ से crakk को मिलने वाले हैं पांच में से पूरे साढ़े तीन स्टार्स। पहला एक्सपेरिमेंटल कॉन्सेप्ट कुछ नया लेकर आए हैं, एकदम बेस्ट नहीं लेकिन शुरुआत तो हुई।
दूसरा, ज़बरदस्त एक्शन और उसमें बेहतरीन तरीके से विद्युत की सुपर पावर्स का इस्तेमाल। तीसरा, डायरेक्शन बड़ा अतरंगी टाइप का है, माने एक्शन को सिर्फ बनाना नहीं उसको फील करवाना। और आधा स्टार फॉर arjun rampal का चालाकी से इस्तेमाल, हीरो के टक्कर का विलन। नेगेटिव्स में एक छोटी शिकायत और एक बड़ी वाली। छोटी ये कि अर्जुन वर्सेस विद्युत का hand to hand face off थोड़ा और खतरनाक होना चाहिए था, वही तो चाहिए ना। और बड़ी शिकायत ये है कि फिल्म में जो आधा घंटा एक्स्ट्रा डाला है, गाना बजाना, इश्क लड़ाना, ये सब फालतू कामों में, वो हट जाता तो पिक्चर का निशाना सही जगह पे लग जाता। विद्युत के फैंस हो तो crakk को मिस मत करना। अर्जुन का कमबैक चाहिए तो मौका आपके पास है। कहानी के लिए सिनेमा देखते हो तो पैसे मत उड़ाना, फैसला करो। बाकी वीडियो में कुछ पसंद आया हो या फिर कुछ शिकायत करनी हो तो मैं आपको इंस्टाग्राम पे भी मिल जाऊंगी, वरना थोड़ा सा इंतजार करिए, मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में। Take care, bye bye.